हेलो दोस्तों आज काहमारा टॉपिक है स्पिगट स्केट जोइंट या स्पिगट सौकेट कोर्टर जोइंट या इसे हम रौड सौकेट जोइंट भी कहते है ठीक है तो आज हम इसकी Assemb populations बनाएंगे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप grass चालूँगा अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें और अगर आपको कोई सजेशन देना हो उसके लिए भी कमेंट करें खीक है तो चलिए श्टार्ट करते हम स्फुगेट सॉक्षट जॉइंट बनाना इसके असेंबली कैसे करते हैं तो इसके असेंबली जो है मैं आपको बता दूं हम इसको फएस्ट टाइंगल में बनाने वाले हैं और जो हमारी assembly होगी वो upper half sectioning में होगी ठीक है upper half means जो इसका upper half है ना access के उपर वही सिर्व hatch होगा और नीचे वाला नहीं होगा means हम इसकी sectioning नीचे नहीं करेंगे क्योंकि exam में हमारा ऐसे ही आता है ज़्यादतर और rare chance में पूरी आती है करने को sectioning लेकिन आप ना के बरावाई है इसलिए मैं आप पर हाफ sectioning बताऊंगा जो exam में आता जैसे ताकि आपको help मिले तो सबसे पहले हम क्या करेंगे socket बनाएंगे और फिर socket के अंदर rod को assemble करेंगे फिर अपना यह quarter इसमें assemble कर देंगे ख्यफ, तो चलिए start करते हैं बनाना सबसे पहले हम socket बनाते हैं socket बनाने के लिए क्या करेंगे यहां से start करते हैं तो इसके यहां से लेकिए हमारा डाया है वह 64 mm given बेना है ठीक है तो 64 mm ड्रो करते हैं यह हमने एक्सिस पहले ले रखा इसका तो एक्सिस से 64 mm का हाफ कितना हो गया हमारा 64 mm का हाफ होता है हमारा 32 mm means हम इसको नीचे 32 mm ड्रो करते हैं एक्सिस के मार्क करते हैं और उपर 32 मार्क करते हैं ठीक हमने यह line इसको draw करनी है यह line जो है न यह बिल्कुल light से draw करनी है अभी क्योंकि बाद में इसका काम नहीं होगा मेरे इसलिए हमने से light pencil से draw करनी है इसको draw करने के बाद क्या करेंगे यह अंदर वाला diameter है 32 mm का मार्करते हैं फिर उसको आगे बताती है क्या करना है पहले mark कर लेते हैं 32 mm का half कितना हो गया 16 mm नीचे 16 mm उपर अब ही नहीं बनाएंगे अभी सार्प कॉर्णर इसे रखेंगे ठीक है लाश्ट में हम सब कुछ ठीक कर देंगे मीन्स इसमें फिलेट वगएरा दे देंगे जो कॉर्णर हमने फिलेट के ताइप में दे रखाया ठीक है यहां से लिए कि यहां दक 25 mm डारेक्ट हो करते हैं य सेम यह दे रखाया है कॉप कॉर्टर को बैठने के लिए स्लॉट ठीक है तो यह स्लॉट को हम अभी नेगलेट करते हैं डारेक्ट यहां से लिए यहां तक 25 mm ड्रो करते हैं ठीक है तो 25 mm हमने यहां से माक करके ड्रो कर दिया 25 mm यहां भी ड्रो कर दिया 25 mm यहां भी ड्रो कर यहां से लिए यहां तक हमने 32 में का डाया मारके जो की यह वाला डाया था हमारा पहले मारके था इसको यहां तक पहले एक्सपेंड करते हैं इसको यहां तक बढ़ाया 25 mm तक स्यमें थमने इसको यहां से भी 25 mm बढ़ा दिया ठीक है अब इसके बाद क्या करेंगे अब जो हमारा यहां 32 mm का यह जो डाया है इसकी लेंथ इस पॉइंट से कितनी है means यहां से लेकि यहां तक तो 25 है ठीक है और इस 25 के बाद से यहां से लेकि यहां तक कितनी है 62 mm है ठीक है तो 62 mm है तो हमने यहां पर 25 हम पहली draw कर दिया है तो means हमें यहां से 62 mm तक इसे draw करना है तो 62 mm हम यहां समाग करते हैं, 62 mm हमारा यहां आ रहा है और इसको हमने ड्रो कर दिया, same point हमने इसको यहां ड्रो कर दिया, ठीक है, 62 mm, होगी हमारा ड्रो, ठीक है, अब इसके बात क्या करना है, आप देखेंगे कि हम इसको upper half sectioning view में बनाएंगे, लेकिन हमारा यह socket पूरी sectioning में दिवा है, means जो नीचे बात है, वो sectioning नहीं होगा, means यह जो line है हमने हमारे sectioning होने के बाद ऐसी आई है, तो अगर-अगर हम इसे स्रिफ upper half sectioning करेंगे, तो यह कैसा दिखेगा, मैं आपको book में दिखा लेता हूँ, यह कुछ ऐसा दिखेगा, means हमारा यह जो part है, यह इतना ही कटा हुआ दिखेगा, means यह जो upper half है, स्रिफ यह हैच होगा, और जो इसकी मीचे का अगर हम यहां से दिखेंगे, यह point जो हमारा कटा नहीं है, यह direct मिला हुआ नजर आएगा, ठीक है, तो हम इसको उपर तक मिलाते हैं, कैसे मिलाएंगे, जो हमारा यह बाहर वाला point बच्छी सम्का, यह यहां तक आएगी line, और यह line इसमें draw नहीं करन नहीं है, और यह line जो हमारी यहां तक आएगी, ठीक है, बात में हम इसे जो draw करेंगे, मैं बताऊंगा, पहले तो इस line को जो हमारी यहां तक उपर तक मिलाते हैं, तो हमने इस line को उपर तक मिला दिया, ठीक है, और जो यह वाली line है, हमारी इसको मिटा देते हैं, जो यह व है इसके slot का है slot है ना internal है तो हमें यह बाहर से नहीं दिखेगा अगर आप इसे चाहिए तो hidden में draw कर सकते हूं डेस-डेस line में वरना कोई जरूत नहीं है इसकी draw करने के मिटा दीजिए इसको मिटा दिया अब जो हमने यह इंटरना वाली यहां से लेकर यहां तक इसको नीचे तक draw करेंगे मिंस इस पॉंट तक तो इस पॉंट तक मैं इसको नीचे तक गिरा देता हूं यह अपर मिलिए करना है इसमें हमें भाहर वाला डाया है वो ड्रो करना है है यह यहां फिर यह एंडिंग इसका पॉइंट का हो रहा है 62 प्लस 20 means 62 प्लस 20 is equal to 82 mm तो इस पॉइंट से हमने जहां से mark किया था 44 mm डाया को 82 mm तक हम ड्रो कर देते हैं 82 mm हमारे 82 mm यहां पर आ रहा है और समय हमने इस पॉइंट से भी इसको 82 mm को उपर आश guilty am एक हमें दिखेगा और उपर वाले को भी हमारा यह दिखेगा ऄ요 और अवे किश्की अंगरा इसको आख द्रो कियए हुआ है ठीक है लेकिन इसमें अभी हम स्लोट बाद में बनाएंगे ठीक है तो सबसे आप इसके बाद हम यह यह पॉइंट देखते हैं तो इस पॉइंट से हम यह डाया ड्रो करते हैं 25 mm का तो 25 mm का डाया कितना हो गया हमारा इसका हाफ करेंगे तो उपर नीचे यह 12.5 नीच करने के बाद इस लाइन को हमने इस पॉइंट से मिला दिया और इस पॉइंट को हमने इस से मिला दिया और इसको सर्टेन लेंट तक हमने एक्सपेंड कर दिया ऐसे ही ठीक है क्योंकि हमारा कट सेक्शन में कीवें था तो हमने इसको भी ऐसे ही दिखा दिया ठीक है हमारा ऐ सेक्षिनिंग होगी वह दिखाई देगी नीचे की नहीं देखेगी मिन्स हमने जब सेक्षिनिंग की तो सिर्फ इतना पोर्षन हमारा कटा यह जो हमारा एंड पोर्षन है यह नहीं कटा नीचे का तो मिन्स जो हमारी यह लाइन है यह उपर तक मिलेगी इसको मिला देंगे इ यहां से लेके यहां साउकेट से पता कि रहें न्यादो arch चला से लाकर कि रही है यहां से लेके यहां तक 34 dimension में व्यार खोगा तो कि अतला साउक का pasti यहां से लिग। व्यार से बिल्सक्ट और श्ट गचैनल का पर खोगा कि अजिग्टनमा तक बिला ग्ला ठीक है यह point हमने उपर तक मिला दिया अब इसमें एक और slot है यह दो 3 mm वाला slot है इसको भी चाहें आप draw कर सकते हैं वरना ना चाहें तो भी ना draw करें क्योंकि जब हम इसमें अपनी quarter fit करेंगी इसके उपर ही cover कर जाएगा ठीक है तो कोई बात नहीं हम इसको lightly draw करते हैं 3 mm का gap देखे 3 mm का gap हमने आपर mark किया और इस वाले point पर हमारा यह hidden आएगा क्योंकि हमने इसकी sectioning नहीं किया है ठीक है hidden भी ना draw करें कोई दिक्कत नहीं है और यहाँ पर lightly हमें पहले draw कर देते हैं ठीक है यह हमारा ऐसे draw हो गया तो दोस्तों जो हमारा स्पिकेट सॉकेट जोइंट है इसमें सॉकेट हमारा complete हो गया बस इसमें यह जो line है इसको आप मिटा दीजे क्योंकि sectioning करेंगे तो इसके अंदर हमारा slot अंदर जाता हो दिखे क्या और slot entry इसमें हम sectioning कर देंगे तो यह कटा हुआ दिखाई देगा ठीक है तो इसको हमने erase क स्पिकेट में यह रोड या स्पिगट फिट करते हैं तो उसको फिट करने के लिए का करेंगे यहां से लेकर यह तक लाय देखेंगे 32 से यह भी हमारा 32 सेंगे कोई दिकरत के बात निया है अब इसकी यहां से लेकर यहां तक distance लेके इसको नानर तक total distance में किविए नहां ले 84 mm, 20 plus 34 plus 84 mm हो गई, ठीक है, 84 mm, तो और अब इसमें देखेंगे, हमारा ये सॉकेट जोर्स की डिस्टन्स कितनी है, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, ठीक है, तो 25 mm, यहां से यहां तक हो गई, फिर इस पॉइंट से लेकर यहां तक, 62 mm हो गई, तो 87 mm में से, अगर 84 mm घटाएंगे, तो कितना बचेगा, 3 mm, तो यहां से लेकर, यहां से यहां तक, 3 mm का gap हो गई, और यहां से हमारा, यह, स्पिगट या, रॉड, स्टार्ट हो गई, ठीक है, तो हम यहां से 3 mm पहले mark करते हैं, 3 mm हम यहां पे mark कर लेते हैं, 3 mm हम यहां से mark किया, और इसको, यहां तक ऐसे, ड्रॉव कर दिया, ठीक है, क्यूंकि, इस पिगट, और जो हमारा, सॉकेट है, इसके बीच में, 3 mm का gap आएगा, क्यूंकि, इस सॉकेट का जो डिस्टेंस है, यहां से लेकर यहां तक, जो 87 mm हमारा आया था, और हमारा जो रॉड है, यहां से लेकर यहां तक, इसकी डिस्टेंस जो अंदर जाएगा, उसकी डिस्टेंस हमारी कितनी आएगी, 84 mm, 87 minus 84 कितना है, 3 mm का gap, तो यहां से हम डायक्ट 3 mm ले लिया, अब इस पॉइंट से हम, सॉकेट की जो डिस्टेंस, सॉकेट की जो डिस्टेंस है, वो मार्क करेंगे, कितना आएगी, 84 mm आएगी ना, तो 84 mm यहां से लेकर यहां तक आएगी, ठीक है, मीन्स देख लो आप खुदी, डारेक्ट, यह देखो, 84 mm आ रही है ना, यहां से लेकर यहां तक, यह मेरा 0 पॉइंट स्टार्ट हो रहा है और यह 84 mm है, ठीक है, तो मीन्स हमारी यहां से स्टार्ट हो रही है, अब इसके बाद, मीन्स हमारा इसमें बैठ गया अंदर वाला पोर्शन यह, ठीक है, कितना सिंपल सा, यह रोड का हमारा अंदर वाला पोर्शन पूरा बैठ गया, ठीक है, अब इसके बाद हम इसमें य आप कितना होता है हमारा जो हमारा यहां से लेकिए यह तक दिस्टेंस थी हमारे довольно इसलिए आप डारेक्ट लेले, यहां से लेकिए यहां से लेकिए यह तक दिस्टेंस ले लेते हैं बस év प्रिष्टेंस हमने माक की और इसको ड्रॉ कर दिया यहां तक और इसको ऊपर तक ड्रॉ कर दिया 44 तक ठीक है और इस पॉइंट को हमने इससे मिला दिया इसे मिल गया हमारा मिल गया हमारा अब मिलने के बाद इसको क्या करेंगे हम हम यह ड्रॉ करेंगे 25 हमका जो डाया है ठीक है इसको certain length तक करेंगे क्योंकि यह भी हमारा break हो गया है जैसे कि हमारा यह socket में break हुआ था ठीक है तो इसका भी projection लेकर हम इसको draw कर देते हैं इसका position हमने लिया और इसको certain length तक draw कर दिया same as हमने इसका भी projection उपर से लिया और draw हो गया ठीक है हमने इस तरह भी इसको ऐसे break किया था अब इसको नीचे से break करना हमें means इसको यहां से ऐसे गुमाया और दूसरे portion को हमने यहां से ऐसे गुमाया ठीक है और इसको यहां मिला दिया इसको ऐसे जोड़ दिया जैसा आप देख पा रहे हैं ठीक है अब इसकी बात क्या करेंगे जब हम इसको section करेंगे तो हमारा यह portion भी इतनी distance कटा हुआ दिखाई देगा ठीक है अपर हाफ में तो इसको भी हम मिटा देते हैं ठीक है यह सब assumption का खेल है अगर आपको एक बार समझ में आ गया तो जैसा मैं बता रहा हूँ आपको वैसा bit बनाने क्यूरत नहीं आप डारेक्टली draw करने लग जाएंगे कि कौन सा पाट कटा होगा कौन सा नहीं ठीक है तो एक बार ध्यान से देखना और आपको समझ में आता जाएगा सब कुछ ठीक है इतना हो गया अब जब इसमें हम अपना इसमें अपनी रॉड फिट कर देंगे स्पिगट फिट कर देंगे इसमें गैप तो हमारा पता चल गया है यहां से लिए यहां तक 3mm है means जो हमारा यह गैप है इस लोट का गैप इसके जो हमारा सॉकेट है इसकी गैप से भी 3mm की डिस्टेंस प्याद आएगा means इसकी जो स्टार्टिंग है हमारी वो यहां से होगी 3mm कि दोरी से ठीक है तो इसके स्टेट में ही यह ड्रो होगा ठीक है इसके स्टेट में आएगा तो अब हम इसमें अपना सॉकेट ड्रो कर दिया हमने स्पिकट भी ड्रो कर दिया अब इसमें अपना कॉटर ड्रो करेंगे तो कॉटर जो हमारा इसके distance हमारी 100 में है means axis से 50 में उपर है का 50 में नीचे लेगा लेकिन एक side से हमारा ये taper है और दूसरी side से हमारा ये vertical है means सीधा है ठीक है तो ये हमारी merge होगी कि किस side से हम इसको जो इसका सीधा part है वो किस तरफ लें लेकिन मैं आप से suggest करूँगा कि हमारा जो लगाने का system है और अगर आपको easily बनाना भी है तो भी आप इस side से लेना state वाला portion जिस side से हमारा ये gap हो ठीक है तो हम यहां से लेते हैं तो 50 में उपर ले लेते हैं 50 में नीचे जो हमने ये state वाला portion यहां से लेकिए यहां तक 3 में का gap अभी तो यहां तक हमने 50 में लिया और इससे उपर 50 में पर आ गया 100 में के बाद अब क्या करना है अब इसकी distance देखेंगे यहां से लेकिए यहां तक 34 में है तो means यहां से लेकिए यहां तक 34 में हम इसे बढ़ाते हैं तो 34 mm कितना हो गया यहां से लेकिए यहां तक यह हो गया हमारा यहां पर ठीक है और फिर नीचे वाला portion हमारा कितना हो गया यह वाला 28 mm हो गया तो इस point से हम 28 mm ले लेते हैं तो 28 mm अब यह वाला point है और यह वाला point है इन दोनों को हमें match कर देना है मिला देना है तो आप इसको ड्राफटर के हैं से मिला लें मेरे यहां पर camera set का रखा इसलिए ड्राफटर को rotate करने में दिक्कत होगी इसलिए मैं scale का use कर रहा हूं ठीक है तो scale का use करूंगा तो अब जो इसका portion है ना वह हमारा यहां से लेकर यहां तक तो state आएगा बिल्कूँ मतलब ठीक ठाक आएगा दिखता हुआ आएगा जो यहां से हमने इसको hatching मतलब sectioning कर रखी है ठीक है लेकिन इसके नीचे से जब portion आएगा तो यह हमारा hidden हो जाएगा तो आप इसको dash dash से भी दिखा सकते हैं या छोड़ भी सकते थे ठीक है और इसके बाद से बाहर निगलेगा तो यह हमारा ऐसा दिखेगा ठीक है means इसके जो हमारा axis है वहां तक तो यह हमारा पूरा दिख रहा है लेकिन उसके बाद से हमारा यह hidden दिखने लग जाएगा तो अब इस portion को हमने dark कर देना है इसका जो point हमारा ठीक है यह dark हो गया अब यह हमारा ट्र हो गया अब देखेंगी जो हमारा quarter है इसमें फिलेट दे रहके round कर रहा है तो यह हम कर देंगे इसके कोई dimensioning होती है तो इसको आप circle master की help से कर दें चाहिए compass की help से कर दें मेरे साब से circle master की help से कर दें तो चल्दी हो जाएगा आ हमने इसको नीचे भिगर देना है ठीक है तो यह हमारा कुछ ऐसा नजर आएगा ठीक है complete हो अब जो अंदर का पार्ट है हमारा इसको मिटा देते हैं क्योंकि जो quarter है यह cover कर लेगा यह पीछे वाला पार्ट है जो हमने यह draw कर रखा है तो इसको मिटा देते हैं ठीक है तो यहां से इस वाली लाइन को जो हमारी straight line दे इसको भी पूर अडरो कर देते है तो यह यह यहां तक मिट जाएगी क्योंकि यह हमारी section नहीं होगी है और इसके नीचे की भी यह यह नहीं मिटाई की ध्यान रखना ठीक है क्योंकि यह ऊपर है ठीक है तो यह spigget and socket joint का हमारा front view ready हो गया पस इसमें हमें hatching करने है तो hatching हमारी किस किस पार्ट में होगी hatching हमारे इसके कुछ portions में होगी rod के जो जाएश पिकट है और हमारे socket में ठीक है तो start करते हैं से जबन है में यह हैचिंग इसवले हम्किन स्लोट है इसको हमार् करते हैं ताकि इसमें schaus दॉटेव वैट गसे didЛो हमें यहां तक ठाते है हम इसमें फहले में पूरी में तो नहीं कर सकते हैं तो इसलिए इसको यहां पूर्त ऐसे साइन में दिखा जैता है ब्रेक करें अब इसको हैच करते हैं हम अपने सबस्पीगड को तो 45 डिगरी पर गुमाया सबसे पहले हमनेदाफ्टर और हैच करना start करते हैं यहां से constant distance पर करना है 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 ठीक है 45 डिगरी पर तो इसको ऐसे ही यहां तक complete कर देंगी तो देखिए इस पिगड यह रोड में हमने hatching कर दी और यह जो slot है इसके लिए हमने gap छोड़ दिया ठीक है क्योंकि यह slot में हमारी hatching नहीं होगी अब इस पिगड में इस पिगड के दूसरी दरफ करते हैं हमारा यह portion है इसमें भी hatch होएगी ना यहां पर तो इस portion में हम इतनी distance पर hatch करते हैं जो हमारा rectangle है तो इसको भी हम same direction में क्योंकि इस direction में hatch किया है तो यह same part है इस पिगड का पार्ट यह भी तो इस इस direction में हम इसको भी hatch कर देंगे है ठीक है ठीक है ठीक है तो यह hatch हो गई तो यह हमारी स्पिगड यह rod पर hatch हो गई अब इसके बाद हम करेंगे अपनी यह socket पर hatch करने से पहले हम इसको भी यहां पर break करके दिखा देते हैं जैसे किस में किया था अब इस direction में इस पिगड को यह rod को है यह rod भी है यह spigat भी है कहते हैं इसmi इस्तों इस direction में hatch किया ताब इसको में इस के opposite direction में 90 degree पर hatch करेंगे मिस हमने इसको इस direction में hatch क्या था आप अपनी is 중에 çıkart को अब socket को इस direction में hatch करेंगे ठीक है तो socket कहा पर कहा हो पर रिजग धे this एक इस पॉइंट पे होगी और इस पॉइंट से यहां तक यहां तक होगी ठीक है तो मैं इसको हैच करता हूँ तो इसके लिए हमने ड्राफ्टर सेट किया और इसको हैच करते चले आए ठीक है एसे हैच कर दिया सेम है हमने इसको यहां से लिए कि यहां तक हैच कर देते हैं तो हमारा यह सॉकिट भी हैच हो गया तो हमारी यह एसेम्बली कंप्लीट हो गई अपराफ सेक्शनिंग में ठीक है अब इसके डामेशनिंग कर देते हैं और कुछ चीज जो मैं आपको बताना क्यांना छाओंगा जैसे यहां से लेकर यहां तक कि यहां तक गीए3mm का है ठीक है क्योंकि यहां से लेकर इसका ndpetacas यहां रडिम हमारी वगज करें यहां पर दिखा देना 3 mm तो चल जाएगा आपके एक्जाम में तो friends, Spigot and Socket Joint की अपर half sectioning view हमने दिखा दिया और इसकी कुछ essential dimensioning भी मैंने यहां पर आपको दिखा दी है तो यह जो dimensioning आपको एक्जाम में है तो यह कम से कम यह दिखा देना जिससे आपको full marks मिल जाए ठीक है तो हमारा यह front view complete होगा अपर half sectioning view अब हम इसका top view बनाएंगे ठीक है तो top view बनाने के लिए हम इसका projection ले लेंगे ठीक है फिर start करते हैं तो दोस्तों अब हम इसका top view बनाएंगे top view बनाने के लिए हमने आपर projections ले लिया है अब इस projection के according हम ड्रॉ करते हैं तो यहां से लेके यहां तक इसकी जो डाया है वो कितना 25 mm का तो 25 mm इस axis पर ड्रॉ कर लेते हैं और इसको 25 mm तक यहां तक means इस line तक ड्रॉ कर दे जहां से हमने प्रॉजिशनल लिया है 25 mm का डाया को ठीक है ड्रॉ कर दिया अब इसके बाद क्या किया हमने इसको सेम ऐसे मिला दिया ठीक है हो गया अब इसके बाद जो यहां से लेके यहां तक इसका डाय कितना है 44 mm तो 44 mm का डाया माग करके ड्रॉ करते हैं 44 का हाफ कितना हो गया 22 to 22 44 mm का 22 mm नीचे 22 ऊपर तो 44 mm हो गया अब जो यह 44 mm है इसके डिस्टनस यहां तक है तो इस वाले जो हमने आप प्रोजिशन लिया इसके लिए यहां तक इसको एक्सपेंड यहां बढ़ा देते हैं ठीक है तो यहां तक हमने बढ़ा दिया अभी हम इसको सार्प कॉर्णर में बना रहे हैं आप अगर फिलेट ड्रॉ करना चाहिए तो कर सकते हैं वनना कोई बात नहीं ऐसे भी छोड़ सकते हैं ठीक है तो इसको हमने यहां तक एक्सपेंड कर दिया एक्सपेंड करने के बात क्या देखेंगे यहां से लेके यहां तक कड़ाया हम ड्रॉ करेंगे ठीक है यहां से लेके यहां से लेके यहां तक कड़ाया कितना था 64 mm था ठीक है तो 64 mm का half कितना होता है 32 तो 32 mm उपर 32 mm नीचे mark करके इसको draw कर देते हैं ठीक है और इसको draw कर देते हैं light pencil से अभी यहां तक draw करते हैं ठीक है बाद में भी dark करेंगे क्यूं क्यूंकि मैं बताता हूं भी क्यूंकि यहां पर अभी हमारी की लगेगी इसलिए ठीक है तो हमने इसको draw कर दिया और यह जो हमारा डाया है 64 mm का यहां से लेकर यह तक इसकी distance अगर हम horizontal में देखें वो यहां से लेकर यह तक है इसका position हमने लिया है ठीक है तो इसको हम यहां से लेकर यहां तक मिला देते है और इसके स्टेट में ही इस पॉइंट को हम मिला देते हैं इसको मिलारनी के बार हमने इसको भी ऐसे ही रेक्टेंगल form में ड्रॉव कर दिया अब इसके बाद क्या करेंगे इसकी distance ड्रॉव करेंगे यहां से लेकर यहां तक जो है तो इसका position हमने ले रखा है इसकी distance, horizontal में यह टो सबसे पहले हम इसको मांक करने से पहले है लेकिन हम इसका डाया ड्रॉ कर लेते हैं यहां कर देते हैं कि इसको हमाग किया और इसको हमाग किया और इसको यहाहं हमाग किया और एकस्पेंड केतने तक करना है एकस्टेंड करों किका 98AS तुक 12mm Ado та 2mm but Siei ale has the cookie to make the same M कि इससी में अ seit भी कर देना है इसको बढ़ा देना है और बढ़ाने के बाद hard या इसको एकेनल में बंद करने संद करने बाद रेक्टा इसको राने के वाल头 में बंद करने के बाद कर यहीं श्ねहां है When the 25 mm कट आया था और इसको भी हमने ऐसे sectioning करके दिखा दिया ठीक है यहाँ पर चीज दोट करने अले बात है क्योंकि हम यहाँ पर जो top view है हमारा कोई sectioning नहीं बना रहे जो हमने फिर इसलिए जो हमने यहाँ हमारा dimension है इसको भी हम पूरा box में pack कर देते हैं ठीक है तो हम इसको यहाँ से यहाँ तक pack कर दिया हमने अब इसके बाद क्या करने है इसमें हमारी की बनानी है तो की का dimension देखेंगे कितना है की जो हमारी वह कितनी है ठीक है 6 mm तक means center से उपर नीचे 6 mm है में इस 3 mm उपर 3 mm नीचे तो हमने 3 mm उपर mark की 3 mm नीचे mark की ठीक है 6 mm की हो गई और इसक गारी आप दिया अंधल केosi कि आपका आथसे कि जो लेकि यहां तक इसका प्रुजिशन ले रिते है तक सबसटत पहले इसका प्रूजिशन क tastes INा स नुपर न उपर इसका position यहां बे आके touch करेगा तो इसको हमने यहां तक बढ़ा दिया ठीक है बढ़ा दिया और इस point से हमारा position लोग लेंगे क्योंकि इस point से यहां तक हमारा 34 mm होना जी है क्योंकि हमारी यह जो है इसका above 34 mm given है ठीक है तो हमें पहले जो इस point से यहां तक जा रहा है क्योंकि आप देखेंगे क्योंकि हमारा यह taper form में लगाओ यह line तो straight आ रही है जो जिसका position हमने यह लेकर यहां तक draw कर दिया अब इससे यहां से लेकर यहां तक की distance 34 mm होनी चाहिए तो 34 mm इस point से हम मार्क करेंगे 34 mm 34 में 34 ठीक है 34 कुछ बच्चों समझ में नहीं आता इसलिए मैंने बोला तो मार्क कर दिया अब इसके बाद हमने इसको निशे तक draw कर दिया और इसको दुबारा से यहां पर ऐसे मिला दिया और box बंद कर दिया same इसको आगे बढ़ा के तीन एम तक और उपर तक कर दिया बंद कर दिया यह हमारा बंद गया अब इसके वाद यह अंदर का जो पोर्षन है इससे erase कर देते हैं और इसको dark कर देते हैं यहां तक ठीक है और नीचे का लग भी dark कर देते हैं ठीक है तो मैंने mark कर दिया और इसमें हलकी फिलेटो के रहा भी ड्रो करके दिखा दी और यह की का स्रेक्षन हमने यह ड्रो किया ठीक है तो यह हमारा इसका टॉप यू भी ड्रोगे स्पिगेट सॉकेट कॉर्टर जॉइंट का अब इसमें कुछ टाइमेंशनिंग कहा देता हूं फिर इसके बाद बनाते हैं ठीक है हमारा साइड वी होगा इस साइड से देखेंगे लेफ साइड वी बनाएंगे तो लेफ राइट में बनेगा क्योंकि हम फस्ट एंगल में बना रहे हैं ठीक है तो चली स्टार्ट करते हैं लेकिन इसका टॉप व्यू स्टार्ट करने से पहले मैं बताना कि उसमें हमने की का पोपरिशन जा चींड यू बाकी था अ फ्रेंट ग्यू तरॉप घ्रमें की तरी कौने के अफर में प्रेंग की थे इस यूपरिए विग्यू तर्गरद इसका साइड भी गुनाना बहुत इजी होता है क्योंकि इसमें number of circles हमें देखने को मिलते हैं ठीक है तो हम left side से देखेंगे तो कौन से circle हमें देखने को बिलेगा हम देखते हैं सबसे पहले हमें ये circle 25 mm डाया का देखने को बिलेगा जो हम उसे वहां ड्रो कर देते हैं 25 mm के डाया का circle तो 25 mm डाया के circle ड्रो करने के लिए हमने 25 mm गई भी है तो इसका position लेकि हमने compass में लिया और इसके center point पे रखा और एक circle ड्रो कर दिया ठीक है ये circle ड्रो कर दिया इस circle के अंदर हमारी hatching होगी जो ये वाली है न ऐसी hatching हमारी आएगे ठीक है इस direction में लेकिन इससे पहले हम अपने दूसरे circles से देखते हैं और गोंसे आएगे जो टाय की form में हमारा यहाँ से लेको यहाँ तक जो circle देखेगा 64 SM का ड्रो होगा तो 64 SM का circle ड्रो करनने के लिए यंवी हमारा चॉले सम का ड्रो के लिए हमने compass यहां से यहां तक खोला और इस point पर रखा और एक circle ड्रो कर देंगा सबसे बड़ा यहां से लिए यहां से लिए यहां से लिए उसका डाया कितना है आप यहां पर देख सकते हैं यहां से लिए यहां तक 64 mm तो वश्क के कमपस पर रखेंहे और यहां से मैंजर कर देख लिए on the अपने बस्ते बाद इसमें क्या करेंगे हम, इसमें अपनी ये कोट्र को ड्रोकर देता है, कोट्र का प्रॉजशन यहां से इसके end point से यहां भी समाख करेंगे और नीचे से भी से Mark कर लेंगे ठीक है नीचे से Mark कर लिया अब किया करेंगे particles को below करेंगे particles की ठीकनिस कितनी दिवी थी क्योंकि साइड़ इगो से हमारी ऊसकी ठीकनिस आई गी जैसा कि हमने इसके यहाँ बनाया था हमने ठीक़े ज़िशने कितनी थी इसकी distance ही हमारी 6 mm की ठीक है तो 6 mm हम यहां से यहां इसको mark करते हैं 3 mm left side 3 mm right side इस point से ठीक है इसको mark करते हैं हम सबसे पहले तो 3 mm left side 3 mm right side तो हमने इसको यहां से यहां draw कर दिया 3 mm same as हमने इस point को यहां से यहां draw कर दिया और इस point को हमने उपर ले जाके मिला दिया सेम एस यहां भी अब इसके बाद इस पॉइंट से जो हमने मार्क किया था 3 mm यहां से विया फिर इससे ही हम प्रोजेक्शन ले लेंगे प्रोजेक्शन लेने वाला सबसे एजी काम है टाइम भी आपका सेव हो जाएगा ठीक है तो इसकी फिलेट कैसे ड्रॉब आपका से देंगे इसको पूरी फिलेट तो आपका से देंगे इसमें हलका से देंगे और इसको ऐसे मिला देंगे सेमें इसमें भी ऐसी देंगे और इसको मिला देंगे ठीक है प्रोजेक्शन हो गया तो यह है हमारा speaker socket joint यह इसका front view आपर half sectioning है यह top view है और यह side view है side view में है यह हमारा left hand side view क्योंकि left side से देखते हैं first angle में तो right में बनता है ठीक है आपको पहले से पता है तो आपको यह वीडियो कैसे लगी? लाइक and कमेंट करके बताएं चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब पर ले थांक यू